Hello everyone, welcome back in a cloud computing playlist, and in this playlist today's topic is hypervisor. Hypervisor is nothing, हमने लास्ट वीडियो में देखा था, सिमिलर चीज़ है, कुछ भी नया नहीं है। That is a virtual machine monitor. होता क्या है, मैं एक छोटे एग्जांपल से समझा देता हूँ। लाइक एक सर्वर है जिसके पास बहुत सारी वीएम है, ठीक है, बहुत सारी वर्चुअल मशीन्स है। अब आप एक लोकल जगह पे बैठे हो, आपका खुद का पीसी है। अब आप चाहते हो कि मैं उस वर्चुअल मशीन को एक्सेस कर पाऊँ जिसके अंदर बहुत सारी रैम है, रोम है या आपके नेटवर्क्स है, तो ये सारी चीज़ों को मैं कैसे एक्सेस कर सकता हूँ? तो उसके लिए आपको एक लेयर का यूज करना पड़ेगा, या मैं बोल दूँ एक सॉफ्टवेयर की नीड होती है, डैट इज़ योर Hypervisor. ठीक है, Hypervisor ही एक वर्चुअल मशीन मॉनिटर होता है, डैट इज़ ए सॉफ्टवेयर या बोल दो firmware layer that enable the virtualization of physical computing resources. तो आप इस लेयर, इस सॉफ्टवेयर के थ्रू क्या कर पा रहे हो, कहीं बहुत दूर पड़ा हुआ आपका सर्वर है, उसमें से आप RAM, ROM, whatever the application that you are using, तो आप एक अपना एक वीएम ले पा रहे हो, ठीक है, यूजिंग Hypervisor. ओके, तो ये Hypervisor आपकी सॉफ्टवेयर की नीड आपको पड़ती है, जिसे अपन VMM भी बोलते हैं। So basically it is responsible for managing and controlling VM running on the physical server on the host machine. Host machine कौन सी होती है, जो अपनी मशीन हो होस्ट, और गेस्ट मशीन कौन सी होगी, जो आप वीएम इस, इस लेयर के थ्रू लेने वाले हो, वो आपकी गेस्ट मशीन के अंदर आता है। ठीक है, तो अगर आप होस्ट पे, तो इधर होस्ट ओएस आएगा खुद का, यानी होस्ट का ऑपरेटिंग सिस्टम होगा, और इधर अपन वीएम यूज करेंगे इस लेयर के ऊपर, तो that is your guest OS, तो इसके अंदर गेस्ट ओएस होगा। नाउ इसको आप डायग्राम के थ्रू समझो, ये आपका हार्डवेयर आ गया जिसके अंदर ओएस भी आपका, ठीक है, and this is your hypervisor, and यहाँ आपके डिफरेंट डिफरेंट वीएम्स है। अब जो मल्टीपल यूजर्स एक सिंगल टाइम में क्या कर पा रहे हैं, डिफ-, बहुत सारे वीएम्स को एक्सेस कर पा रहे हैं, अपने अपने वीएम को एक्सेस कर पा रहे हैं ऑन ए सिंगल सर्वर। ठीक है, एक सिंगल पे मल्टीपल यूजर्स एक साथ काम कर सकते हैं, ये एक बहुत बड़ा बेनिफिट हो गया। और आप अपना, आ, कॉस्ट बच जाएगी इससे, रिसोर्स का अलोकेशन हो गया, ठीक है, आइसोलेशन हो गया कि मतलब एक वीएम ख़राब हो तो दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, these all are individual and individuals है एंड इंडिपेंडेंट है। तो हार्डवेयर का ह्यूमिलेशन भी हो गया इसके अंदर, ठीक है, अलग अलग स्प्लिट हो गए, वीएम का मैनेजमेंट कर पा रहा है आपका Hypervisor, एंड परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन भी करता है hypervisor. Now there are two types of hypervisor, let's see. Now the very first is type 1 hypervisor, जिसे हम बेयर मेटल Hypervisor भी बोलते हैं। इसके अंदर क्या होता है, आप डायरेक्टली, आप जैसे आपका हार्डवेयर है उससे आपका ये आया Hypervisor, एंड डायरेक्टली आपकी जो भी गेस्ट मशीन वीएम है उससे डायरेक्ट कनेक्ट हो जाएगा। There is no need of OS at here.
यहाँ बात को समझिए, it runs directly on the host machines hardware without need for the underlying OS, यानी होस्ट ओएस की नीड यहाँ नहीं होती है। इससे क्या होगा, आप डायरेक्ट फिजिकल रिसोर्सेज को एक्सेस कर पाओगे एंड आपकी परफॉर्मेंस ऑब्वियसली बेटर होगी, क्योंकि आपके ओएस की नीड यानी डिपेंडेंसी हट गई है, तो आपका रिसोर्स का यूटिलाइजेशन भी इजीली कर पाओगे जितना चाहिए उसके अकॉर्डिंग। तो इसके अंदर एक तो VMware E X, X I आता है एंड माइक्रोसॉफ्ट का हाइपर वी आता है एंड जेन आता है, एक्सेन, एक्सेन करके आता है, ठीक है। Now there is a second type hypervisor, hosted hypervisor, इसको होस्टेड Hypervisor भी बोलते हैं। What happens in this, there is a layer, ठीक है, एक लेयर होती है इसके अंदर। So basically it runs on the software layer on the top of the existing operating system. So it requires the host machine to have a underlying OS. So in this case you need a OS before going into the hardware. आप डायरेक्टली नहीं ले सकते हो, आपके पास एक ओएस होना चाहिए that provides a device drivers. अब बेसिकली ये ओएस क्या कर पा रहा है, आपका डिवाइस ड्राइवर्स को ले पा रहा है, हार्डवेयर के इंटीग्रेशन को मैनेज कर पा रहा है। अब ओएस जो काम करता है वो सारे काम करेगा, ठीक है, यहाँ समझ लो ये चीज़। अब आपका VMware का वर्क स्टेशन हो गया एग्जाम्पल इसके अंदर, ओ, ओरे, ओरेकल का वर्चुअल बॉक्स भी इसका एक एग्जाम्पल सेट है। यहाँ दो डायग्राम दे रहा हूँ, आप देख के बता सकते हो कि कौन सा किसका टाइप है। यस राइट, सही बोला आपने, ये आ गया आपका टाइप वन, डोरा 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 टाइप वन। आपने देख के बताया कौन सा है ये, ये है आपका टाइप टू। हमने किया, हमने किया। <laughs> बचपन की याद किस किस को आई कमेंट सेक्शन में बता दें एक बार, ठीक है। बॉयज़ भी देखते थे, कोई बात नहीं, देखते देखते थे, उसमें क्या है, कार्टून इज कार्टून, ठीक है। तो होस्टेड ओएस आ गई आपकी, टाइप टू आ गया और ये टाइप वन आ गया। ये डायग्राम जरूर करके आना। नाउ नेक्स्ट अपन मूव ऑन करते हैं उनके टाइप्स के ऊपर, यानी एग्जाम्पल के अंदर जो मैंने बताए थे उनको थोड़ा सा ब्रीफली देख लेते हैं। First is your VMware, ठीक है। It is a monolithic hypervisor because ये आपका डायरेक्टली फिजिकल रिसोर्सेज से इंटरेक्ट करता है या उसके गेस्ट ओएस से इंटरेक्ट करता है। सो ये वो आ गया आपका टाइप वन में आ गया, जिसके अंदर क्या हो रहा है पता है आपको, टाइप वन में बताऊंगा नहीं मैं क्या हो रहा है इसके अंदर। हार्डवेयर आ गया, देन आपका Hypervisor आ गया, देन आपका गेस्ट आ गया। गेस्ट के अंदर जो भी ओएस है, यहाँ कोई ओएस ओएस की नीड नहीं है इस पॉइंट पे, ये डायरेक्टली कनेक्ट है यहाँ पर। तो VMware के अंदर ये चीज़ चलती है। और एक्सेन बोल दो, जेन बोल दो, तो it is a open source hypervisor program है, ठीक है। और ये माइक्रो कर्नल Hypervisor है जो आपके क्या करता है, ओनली मैकेनिज्म को क्रिएट करता है। Mechanism in the sense, again Xen क्या है जो मैंने बताया था टाइप वन का एग्जांपल है। तो इसके अंदर क्या होता है, आ, अपने पास ओएस नहीं है तो भाई काम किस हो रहा है, ओएस ही नहीं है तो काम किस हो रहा है। तो आपको डिवाइस के ड्राइवर से हो या फिर आपके हार्डवेयर के इंटरेक्शन कहाँ पे कैसे स्टोर हो रहा है। तो देखो आपने यहाँ पे साफ लिखा हुआ है, आ, Which implements only the mechanism, यानी कि छोटे स्मॉल केसेस के अंदर होता है जिसके अंदर अपन को डिवाइस ड्राइवर्स की नीड नहीं होती है। It just provide a mechanism, एक मैकेनिज्म है और ज़्यादा कुछ भी नहीं है, to the guest OS for the getting direct access to the physical devices, यानी कि ऐसी मैकेनिज्म बना देते हैं ताकि गेस्ट ओएस जो यहाँ पर है वो आपके ये फिजिकल डिवाइसेस का एक्सेस ले पाए। एक डायग्राम के थ्रू यहाँ पर इन्होंने एक्सप्लेन किया, इसका आर्किटेक्चर है जेन का, जिसके अंदर इन्होंने बताया कि हार्डवेयर आ गया आपका, देन आपका Hypervisor आ गया जेन वाला। अब यहाँ से यहाँ के बीच में कोई ओएस आ रहा है, नहीं आ रहा है, तो ये टाइप वन के अंदर आ गया। देन ये आपके तीन वीएम्स आ गए डिफरेंट डिफरेंट, ठीक है, एक डोमेन जीरो का, जेन लिनक्स है और जेन विंडो के लिए होता है, और जीनो, जीनो, जीनो विंडो और जीनो लिनक्स के केस में होता है। देन एप्लीकेशन आ गई, देन आपके डोमेन आ गए एंड डोमेन जीरो आ गया। तो ये आपका आर्किटेक्चर हो गया जेन का। तो ये था हमारा Hypervisor. होपफुली आपको समझ में आया। Still any doubt you can ask in comment section and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you so much watching this video. जय हिंद, जय भारत।